नमस्कार फ्रेंट्स जैसा कि मैंने कल एक पोस्ट आपको सोचल मीडिया पे सेयर किया था और उसमें मैंने आपको कहा था कि हम हिंदी के बारे में कुछ मूल भूत जो चीजे हैं उसको डिस्कस करेंगे कई लोगों ने मेरे कमेंट्स में पोजेटिव और नेगेटिव दोनों तरह की कमेंट्स किये मैं उन सब का स्वागत करता हूँ पोजेटिव का भी और नेगेटिव का ज़्यादा करता हूँ क्योंकि नेगेटिव नहीं हो तो पोजेटिव का फिर मज़ा नहीं आता है मैं कमेंट्स के बारे में थोड़ा सा जिक्रे इसलिए कर रहा हूं कि क्योंकि मैंने वो पोस्ट डाली थी उसका जो टाइटल था उसका जो सीर सक था वो बैसिकली थोड़ा सा कई लोगों को हजम नहीं हुआ और उस टाइटल ने लोगों का अजमा साइद खराब कर दिया इसलिए वो आलोचना कर रहे थे मैं उनकी आलोचना का स्वागत करता हूं से सम्मान पर मैं एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं बात यह एक देखिए हिंदी जो है आप सब जानते हैं हम सब जानते हैं कि हिंदी जो है भारत में नहीं एक नया डेटा मैं आपको दे रहा हूं जिसको अभी मेरी एक नई जो किताब जो राजस्तान हिंदी गरंथ अगादमी से पुब्लिस हुई है, प्रकासित हुई है, राजस्तान का बोली भुगोल सर्वेक्षन के नाम से, उसमें मैंने पूरी विश्व में हिंदी के बोले जाने वाले स्पीकर्स का एक डेटा दिया है, जो कि मैंने उस सेतर में रिसर्च करने वाले एक डॉक्र नोटियाल जी है, उनको उसमें मैंने कोट किया है, वस्तूत है अब तक ये माना जाता है, कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कोई अगर भासा बोली जाती है, तो वो चीनी भासा बोली जाती है, और उस मंदारिन, उस भासा को बोलते हैं, मंदारिन, ये बैसिकली जो है, वो चीनी भासा की एक सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली बोली है, और अक्सर ये मान लिया जाता है, कि चीन की जनसंख्या ज़्यादा है, तो इसलिए चीन की जो बासा बोली जा रही है, वो सबसे ज़ श्यात्मक रूप से ये पून्त सत्य है, कि चीन के बाहर चीनी भासा को ना कोई सीखने वाला है, ना कोई सीखने चाता है. उसकी अपनी कुछ राजनितिक वजह हैं, कुछ भाशागत वीचे वजए हैं। राजनितिक वज़े तो आप जानते हैं कि चीन जिस तरह का जो एक इर्रेस्पोंसिब और और इर्रिलाइबल जो कंट्री है अविश्वस नहीं है और गेर जिमेदार जो कंट्री है जिसकी छवी बन गई है और इस्पेसली कोरोना के बाद और ज्यादा बन गई है दूसरी जो बासागत जो समश्या है चीनी के साथ उसमें क्या है कि चीनी में जो लिपी चिन है जो लिखने की जो लिपी है लिपी के जो चिन है वो लगबग 420 या 426 के असपास है अब आप समझो 420 और 426 को बला को दूसरी बासा जानने वाला व्यक्ति क्यों सीखना चाहेगा जो सीखने वाले हैं वो सिर्फ या तो bilateral relations देवपक्स है जो चीन के साथ सम्मंद बनाना चाहते हैं उन देशों के में जो चीन का जो प्रोड़क्ट बिखना है उसके लिए सीखता है या फिर कोई मजबूरी में सीखता है पर हिंदी के साथ एक दूसरी इस्तिती है हिंदी के साथ जो जिस्तिती है वो पूरी दुनिया में एक सो तहतर देशों में हिंदी बोली जाती है पूरे देश कितने है दो सो चार या च्छे थोड़ा सा डिस्प्यूट है कोई चार मानता कोई छे मानता जिन 204 या 6 देशों में से 113 में जो बासा बोली जा सकती है वो बासा तीसरे चोथे नमबर की बासा कैसे हो सकती है आप उसको अगर डॉक्टर नोटियाल ने जो तथ्यात्मक जो आंकडे जो दिये हैं अपने रिसर्च में उनको देखा जाए तो हिंदी को बोलने वालों की संख्या लगबग लगबग 10 बिलियन है 10 बिलियन और चीनी को बोलने वालों की संख्या कितनी है 6.5 बिलियन तो हिंदी उन तथ्यात्मक आंकडों के आदार पर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाती है ये आपको एक नया डेटा में दे रहा हूँ नेट पे आप सर्च कर सकते हैं चाहे तो किताब आप देख सकते हैं उसमें एक-एक देश में सारे देशों की सूची दी गई है कि किस देश में हिंदी को बोलने वाले जानने वाले समझने वाले लोग कितने हैं दूसरी जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो बात ये है कि जब हम भारत की जब बात करते हैं अक्सर यह मान लिया जाता है कि भारत के जो दस राज्य है तथे जो हिंदी स्पीकर स्टेट्स हैं उनमें हिंदी बोली जाती है हिंदी भासा ही जो स्टेट है उसमें हिंदी बोली जाती है पर लोग यह भूल जाते हैं जब डेटा को जब उसमें एनलेसिस करते हैं कि हिंदी संपर्क-भासा के रूप में पूरे भारत में बोली जाती है एक दो प्रोदेसों में उसका थोड़ा एक भावनात्मक विरोध जरूर है भावनात्मक विरोध क्यों है इसकी मैं कभी दूसरे व्यख्यान में चर्चा करूगा क्योंकि यहां पे अगर उसको डिस्कस करेंगे तो वो थोड़ा सा अलग अलग परपिक्षा जाएगा तीसरी जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ का इंदी को जो पढ़ाने वाले जो लोग हैं वो लोग कोन हैं इंदी को पढ़ाने वाले वे लोग हैं जिनोंने तथ्यते और वेग्यानिक रूप से इंदी का अध्यन नहीं किया है किसी लेबोटरी में जाकर के इंदी बासा की जो दुनिया है उसका अध्यान नहीं किया है अब आप में उनकी जो विद्वता है उसको मैं प्रसंद चिन लगाने की जो मैंने उसमें पोस्ट में जो लिखी थी वो आप देखेंगे मैं कुछ एक्जामपल्स और उससे संबंदित जो डाइग्राम्स है उसके आदार पर मैं आपको सारी चीज एक एक बिंदु वार पोइंट वायर एक सिलसले वार आपको उसके बारे में पूरी चीज बिलकुल एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से समझाने की क कोशिस करूँगा उसके बाद आप अपना मत बनाईए कौन सही है कौन गलत है यह आपका अपना वर्जन हो सकता है और होना भी चाहिए यह लोगतांतरिक देश है लोगतांतरिक देश में सारी जो चीजे है वो लोगतांतरिक मुल्यों का सम्मान करते हुए निरदारी तो ह दोनी चाहिए आज की जो हमारी जो इस ये जो व्यक्यान है इस व्यक्यान का विशे है हिंदी भासा और उसकी वर्ण व्यवस्ता सबसे जो मैत्पूर्ण जो भाग है किसी भासा का वो उसकी वर्ण व्यवस्ता है वर्ण व्यवस्ता से मतलब मैं उसको अगर सही उसमें तो मैं धोनी विवस्ता से उसको आगे उसके बारे में चर्चा करूँगा उसके बारे में तर्म यूज करूँगा वर्ण के जगे पर धोनी का में तर्म यूज करूँगा आप जब सब जानते हैं यह डाइग्राम आप जब देख रहे हैं यह डाइग्राम को आप देखेंग और इसमें आप देखिए ये जो मानव का वागयंत्र है जिसको हम अंग्रेजी में वोकल कार्ड बोलते हैं ये हमारी धुनियों के उच्चारन करने का एक पूरा का पूरा तंत्र है जिसके माध्यम से हमारी नहीं पूरी दुनिया की जितनी भी भासाइं बोली जाती है समझी जाती है केते हैं कंट पे वानी का वानी पे भोगली के सेत्र का प्रभाव पड़ता है और उसी से बासा की जो विशेशता है बंती विगड़ती रहती है मैं आपको ज़्यादा इसके बारे में नहीं उलजाओंगा मैं सिर्फ आपके सामने दो चीजे रखना चाहता हूँ क पूरे को हम कंट के नाम से बोलते हैं और इसमें आप अगर देखेंगे तो ये एक रासा एक बिंदू है ये इसको हम स्वरयंत्र बोलते हैं स्वरयंत्र के साथ दो आप देखेंगे तो दो रेखाएं हैं एक ये और एक ये इनको जब हम देखेंगे तो ये जो है एक भोजन नली है और एक ये इधर वाली जो है स्वास नली है जिससे आप हम सब स्वास लेते हैं और ये जो है ये भोजन नली है जिससे आप हम भोजन करते हैं और इनका जो सम्मन्द है, भोजन नली का हमारी जीवन और हमारी सारेरी कुर्जा से है, और स्वास नली का जो सम्मन्द है वो हमारी भासी कुर्जा से है, जो हमको भासा उचरित करने में सयोग करता है, मैं अक्षर मेरी पहली जो क्लास होती है उसमें स्टूडेंट से पूछता हूँ कि आप बताईए दhwni के से बनती है मुझे आज तक किसी बच्चे ने धीक से नहीं बताया कि दhwni बनती के से है दhwni के से बनती है फिर किस से बनती है ये जो दोनों जो प्रस्ण केसे और किस्से ये अपने आप में महत्पून है महत्पून क्यों है क्योंकि अक्सर जब भी मैं क्लास में पूछता हूँ या पूछता रहा हूँ और मुझे जो जवाब मिलता रहा है वो बोलते हैं धोनी जो है वर्ण को कहते है मैं पूछताओं बंती किससे है ऐसा कॉनसा इलिमेंट है उसा थत्व है जिससे ध्वनी बनती है और बच्चे बताते हैं ध्वनी बनती है जो कि तथ्यात्मक रूप से गलत है तथ्यात्मक रूप से सही ये है कि हमारे फेपडों से जो प्राणवायू होती है ओक्षिजन होती है जिसको हम जीवन जीवन जीने के लिए हमारा सबसे मूल आदार है वो जो प्राणवायू है वो फेपडों से निकल कर स्वासनली के माद्यम से सबसे पहले यहां आती है यह जो है यह इसको स्वरियंत्र बोलते हैं स्वरियंत्र से बाहर निकलने के बाद उसको दो रास्ते मिलते हैं एक रास्ता जो मिलता है उसको हम मुख का रास्ता बोलते हैं जिसको मुख विवर बोलते हैं भासा विज्ञान में और ये जो है ये वाला जो इस्सा है ये आपका बहार आने का जो इस्सा है ये जो है इसको हम बोलते हैं मुख विवर विवर से आपको डरने की घबराने की जुरूप नहीं है विवर का मतलब है सामाने बासा में छिद्र और दूसरी का जो है वो है आपका ये ये आपका नसी का विवर इसको बोलते हैं नसी का विवर नाक और मुख से फेंपडों से निकलने वाली जो प्रानवायू है वो बहार निकलती है और जब वो बहार निकलती है तो वो कोईन कोई ध्वनी बन करके निकलती है और जब ध्वनी बनके निकलती है तो उसको दो तरीकों का सामना करना पड़ता है या यू कहें कि दम वो प्राण वाईू है उप्षारण वो द्वनियों के उच्चारण में दो प्रक्रियाओं का संधारण करती है पहली जो है Story कि स्वर्ध्वनि और दूसरी जो होती है उसको भुलते हैं वने दौनी कि मैंने कल जो अपनी पोस्ट में जो सोचल मीडिया पे डाला था उस पे यहीं पे आकर के सबसे बड़ी समस्या है कुछ जो स्वे नाम धन्य जो भासा विज्ञान के ग्याता है नामी विशेशक के हैं और मुझे लगता है हजारों लोगों को हो सकता है लाखों को भी पढ़ाते होंगे और पढ़ाने के बाद उनका ये मानना है कि स्वर और वेंजन जो दुनिया होती है उनके उच्छारन स्थान होते है पर ये तथ्यात्मक रूप से गलत है क्योंकि स्वरों का कोई उच्चारन स्थान नहीं होता है स्वरों के उच्चारन का तरीका होता है और वेंजनों का उच्चारन स्थान होता है वेंजनों का उच्चारन का स्थान होता है अब हम जब धोनियों को जो वर्गी करत करते हैं, तो उसमें सबसे पहले हम उसको दो भागों में बाढ़ते हैं, classification of phoneme की जब हम बात करते हैं, place of articulation और manner of articulation, place of articulation में जो है, वो व्यंजन आते हैं, और manner of articulation में जो है, वो अधिकान स्वर आते हैं, ऐसा नहीं है कि व्यंजनो का भी manner of articulation होता है, पर स्वरों का place of articulation नहीं होता है, जो कि मैं आगे के diagram में, और मैं यह जो वीडियो शेयर करूँगा, जो कि पूरी दुनिया में जो भासाय पढ़ाई जाती है, उसमें दुनियों को जो वर्गी करत किया जाता है, उसमें उस वीडियों में आपको इस प इस आधार पर यह जो प्राणवा यू अंदर से निकलती है, इसको हम दो भागों में बाड़ते हैं, दो भेदों में बाड़ते हैं, एक होती है सबाद गती से उचरित दुनिया, एक होती है अबाद गती से उचरित दुनिया, जो होती है वो वेंजन कहलाती है, और diagram है, इसमें मैंने एक एक वागयंत्र के हिस्से को बारीकी से और वेग्यानी कुरूप से परदर्सित करने की कोशिस की है आपको ये diagram साहई हो सकता है net पे कहीं नहीं मिले क्योंकि मैंने ये medical science के कुछ से लेकर के इसमें मैंने hindi का जो placing है वो किया है ये जो होती है ये स्वर्तंत्र होता है ये इसका जो होता है ये मुख जो हमारा जो ये कोवा होता है जिसको पर एक मांस्पिंड सा होता है लटका हुआ उससे वो कभी वो इसको डगता है कभी वो इसको डगता है जब हम खाना काते हैं तो वो स्वासनली को कबर कर लेता है और जिव्य को आप सादान भासा में कंठ बोलते हैं, फिर होती है जिव्या, जीब बोलते हैं, फिर टॉंचिल्स होते हैं, इसका कोई भासा के उसमें ज्यादा प्रभाव नहीं होता, पर भासा के कुछ भासाओं में इसका भी उच्चारनक में अपनी इसेदारी होती है, तीसरी होती है अलजिव्या फिर होता है कोमल तालू फिर होता है तालू इसको तालव्य भी बोलते हैं फिर होता है आपका नासी का विबर मसूडे दात दियोस्ट निचला जबडा जिव्या मूल और ये सारे के सारे मिलकर के दोनियों के उच्चारण में अपनी अपनी भूमिकाएं निबाते हैं जो कैसे निबाते हैं इसको हम आगे की स्लाइट्स में देखेंगे आगे की स्लाइट्स पे जाने से पहले मैं आपको एक और बात बताना चाता हूँ और वो बात ये है कि हम जब दोनियों के उच्चारण की जब बात करते हैं तो हम सबसे पहले अब तक ये माना गया है जो फेपडों से प्रानवायू भार निकलती है वो दोनियों के उच्चारण में सायक बनती है ये 100% सही है पर अब जो नए जो रिसर्च आये हैं नए रिसर्च में ये सिद्ध हुआ है कि फेपडों से निकलने वाली प्रानवायू जो होती है वो मस्तिक्स के दो-तीन हिस्चों से गत्रोल होती है और वो जो गत्रोल यूनित जैसे आप चुनावों में देखते हैं बहलती है वह दो आइप ओर मस्तिक्स के बिच में क्या संबंध है अक्सर ये माना जाता है कि मस्तिक्स हमारी पूरी की पूरी जो सारे रिक संरचना है उसका मास्टर है वो अपने निर्देश देता है वो जो निर्देश देता है वो हमारी जो ग्यानेंद्रिया जिसको हम बोलते हैं जिसमें पांच ग्यानेंद्रिया है इनको मस्तिक्स जो है वो सीधे अपना आदेश देता है और बागी की बोड़ी के जो इससे है आत पेर जो है इनको जो है वो रीड की हड़ी के माध्यम से अपना निर्देश देता है इसमें अब हम जब देखते हैं तो जो पहला जो इससा है जिसमें मैंने यह आपको कहा है काम मस्तिक्स के विविन संरजनात्मक और क्रियात्मक पर चर्चा करेंगे मस्तिक्स के जो संरजनात्मक पहलू है संरजनात्मक जो हिस्से हैं वो आप हम सब जानते हैं क्योंकि हमने 10-12 तक सबने साइंस पढ़ा होता है और साइंस पढ़ने में यह जब आनते हैं कि मस्तिक्स के तीन हिस्से होते हैं अनुमस्तिक्स प्रेमस्तिक्स और मस्तिक्स और इस तरह से जो इसकी जो संदचना होती है वो संदचना बासा में कैसे काम आती है मैं आगे वाली स्लाइड में आपको उसके बारे में चिक्र करू है मस्तिक्स के लगबग 64 इससे अइडेंटिफाई हो चुके हैं जो कि हमारे सरीर के कौन-कौन से इससे को कंट्रोल करते हैं पर हम जब भासा की जब बात करते हैं तो भासा से जुड़े हुए जो दो हिससे हैं एक को बोलते हैं ब्रोका एरिया ब्रोका सेत्र दूसरे को बोलते हैं वर्निक एरिया वर्निक सेत्र ये जो दोनों जो इससे हैं ये बासा से संबंदित इससे हैं और ये बासा के उच्चारण में बासा के बनने बिगडने में बासा को समझने में कैसे काम करते हैं मैं आगे की स्लाइट्स में आपके बारे में आपके सामने रखूँगा दूसरा हम इसमें जो इसके जो दोनियात्मक जो पहलो है एक दोनी कैसे बनती है वो दूसरे दोनी से कैसे बिन्न होती है इसके कुछ डायग्रामस के माद्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा और वर्ण और धूनी को दोनों को एक ही मानिएगा वर्ण जो है दूनी का लिप्यात्मक प्रतिचिन है लिखने की उसका एक प्रतिक है और इसमें जब हम बात करते हैं तो दोनियों के वर्गी करन कैसे किया जा सकता है इस पर हम बात करेंगे दोनियों का उच्चारनिस्तान कहा कहा होता है इस पर हम बात करेंगे वेंजन और स्वर में क्या फर्क होता है इस पर हम बात करेंगे और इस पर हम सबसे ज़्यादा बात करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा जो confusion है वह इसी इसी को ले करके है कि स्व्रों का भी इसतान होता है या नहीं होता है अब आप देखए में जो आपको जो मैं बात कहना चाह Ra thrilled कि जो भासा और मस्टिक्स के बीच में जो अन्ते संबन्ध हैं उस पर मैं आपका ध्यान आकरुषित करना चाहता हूं मैंने आपको बताया कि हमारे जो मस्टिक्स है मस्टिक्स में दो हिस्से ऐसे होते हैं जो कि हमारी बासा से जुड़े हुए होते हैं, हर व्यक्ति की बासा से जुड़े हुए होते हैं, और उनमें एक जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, इसको बोलते हैं ब्रोका एरिया, जो मैंने अभी आपको पहले पिछले वाली उसमें बताया था, और ये जो दूसरा वा ब्रोका बोलते हैं, दूसरे को जो वर्निक बोलते हैं, और वस्तुते इनका कोई ऐसा कोई नाम मस्तिक्स के उसमें नहीं आया है, इन सेत्रों को खोज करने वाले दो जो विज्ञानिक हैं, विद्वान, चिक्चा, विज्ञान के जो डोक्टर्स हैं, उन्होंने किया है, पह इसको जो सर्च किया वो वर्निक साम ने किया इसलिए इसको वर्निक एरिया बोलते हैं इसमें कोई ऐसा कोई ज्यादा तकनी की पहलू नहीं है पर यह जो दोनों जो एरिया जो होते हैं वो आप देख रहे होंगे यह जो लाल वाला जो हिस्सा है इसते यह दोनों जुड़े ह होते हैं और यह जो जोड़ने का जो काम करती है इसकी यह जो है यह यहां मोटर एरिया बोलते हैं यह मोटर एरिया इन दोनों में सामंजे से स्तापित करती है कि कोई ध्वनी होती है वो कैसे उत्पादित होती इसमें जो है इन दोनों इसों को कंट्रोल करती है और हम वासा को समझते हैं और समझने की जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ती हुई जाती है इसमें जो अगर हम क्योंकि यह आपके उसमें सलेबस में अभी तक कहीं सामिल नहीं है पर फिर भी मैं आपको बता दू पहला जो स मस्तिक्स की जब हम बात करते हैं तो फिर सनस्नात्मक और क्रियात्मक पहलों की एम चर्चा किये हैं यह को समझने का काम करता और यह जो होता है पहला जो है वो दोनियों के उत्पादन के लिए जिम्मेदार है यह वाला हिस्सा होता है वो दोनियों का उत्पादन करता है और यह वाला जो हिस्सा होता है वो उनके अर्थ का निर्दारन करता है अर्थ के निर्दारन से आप जानते हैं, हम बासा के अर्थ को समझ बाते हैं और बासा का जो अर्थ होता है, वो सब के समझ में आता है इन दोनों के बीच में क्या अंत्य सम्मंद है, इस पर हम चर्चा करेंगे और आगे की जो स्लाइड्स है उसमें इसको हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे और ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि दुनियों का निर्मार और बोलने की जो प्रक्रिया है बोलने की जो नियम है वो कैसे निर्दारित होते है इस पे हम चर्चा करेंगे आप देखेंगे ये जो मैं आपसे बात कर रहा था ये इन इस्सों को आप थोड़ा सा धान से समझ लीजिएगा ये आपके वेसे तो काम नहीं आएंगे पर भासा के सेत्र में आपके काम आएंगे मैंने आपको बताया ये जो पहला जो इस्सा है ये जो है ब्रो का एरिया है ये बर्नी के एरिया है ये मैंने ब्लैक और वाइट चितर इसलिए रखा कि यहां आपको ये जो मोटर एरिया का जो है उसके माध्यम से आपको ठीक से समझ में आ जाए इसको अगर व्यू केते हैं यह लेटरल भी होता है और यह जो होता है यह दोनों इस तरह से जुड़े हुए होते हैं पहला यह दूसरा यह और इसमें आप देखेंगे तो यह जो होता है यह यह दोनियों का जब उत्पादन होता है दोनिया जो उत्पादित होती है तो यह एरिया जो होता है इस मोटर ए बन्त जो है निरंद जो वाक्तियों को बोलते रहते ऐसे बासा बंदी बिगड़ती रहती पहले कासग से रहे वह सुर्वन शेत्र के निजदीक होता है यह और यह दूजरे से रहे हैं अब मैं आप से जो बात करना चाहा रहा हुआ था वह बात यह है कि वर्निक और ब्रोका जो सेत्र है उन दोनों में अंते संबंद क्या है दोनों के बीच में संबंद क्या है इन दोनों के बीच में जो संबंद की जब हम बात करते हैं तो ब्रोका की खोज जो है वो जब हुई उसके दस साल बाद लगबग वो कारल वरनिक ने एक और वेग्यानिक थे जिन्हों ने इस वाले सेतर की खोज की जिसको हम वरनिक एरिया बोलते हैं वस्तुते इसकी पीछे की एक कहानी है जब ब्रोका ब्रोका बैसिकली जो है वो साइके ट्रिक थे जो जिसको हम डॉक्टर की भासा में मनो वेग्यानिक कहते हैं और आप जब जानते हैं हमारे जो गाउं में किसी को भी पक्षा गात हो जाता है लगवा मार जाता है पैरलेसिस हो जाता है तो उसमें जो है हमारे जो ब्रेन की कुछ जो पोर्संस है इससे है वो डाइमेज हो जाते हैं और ब्रोका ने के पास जो पहला जो पैरलेसिस का जो म के बाद वो जो है blood प्हेल गया जिससे अक्सर यह होता है जब आप भी जानते हैं जब किशी को लगवा मार जाता है या जिसको पैरलैसिस हो जाता गए तो वह उसकी सबसे पहले उसकी बोली जाती है भासा जाती है वह बोल नहीं पाता है और उसको जो है वो ब्रोकर ब्रोका ने सबसे पहले identify किया फिर बाद में लगबग 10-12 साल बाद वर्निक ने ये पाया कि ये तो ठीक है ये धोनियों से उचरित संबंदे सेत्र है पर ये जो दोनिया है इनका आर्थ से कोई संबंद नहीं है जब उसका सेत्र डाइमेज हो जाता है उसका जो ब्रोका एरि उसका आर्थ नहीं होता है केवल दोनियों का उच्चारण होता है ऐसे में जो वर्निक साहब ने जो है उन दोनों हिसों को जोड़ करके और बासा के उत्पादन और बासा को समझने के जो दो सेत्र थे उसके बारे में बात की और इसके बाद में जो खोज की तो उन्होंने ये पाया कि जो बाया जो हिस्सा है मस्तिक्स के बायोर का जो हिस्सा है वो बासा के अर्थ से संबन दिता है और वर्निक ने ये जो ये भी कहा कि जो लोकिक लोब है वो आंसिक रूप से पार्श्विक लोब में इस्तित होता है ये दोनों इसमें जो होते हैं वो लगबग सेतर के उपर आश्रीत रहना पड़ता है और उसी से उसको समझा जा सकता है ऐसे ये अर्थ को बनाने और इसकी कायों से जुड़े हुए जो है जैसे आप कोई भी सब्द लिखते हैं जैसे आप लिखेंगे कलम तो आप सब समझ जाएंगे कलम का अबलब लिखने की कोई एक चीज है जिसे लिखा जाता है पर अगर आप मालिज ये इसको लमक बोल देंगे तो इसका हिंदी के उसमें कोई वो नहीं है तो वर्निक ने ये कहा कि ये लमक बोलने का मतलब है आप बासा का उत्पादन दुनि अब हम बात करेंगे मुख्य विंदू पर आएंगे जिसमें हम इंदी की जो वर्न विवस्ता है उसका जिक्र करना चाह रहे हैं और जिस पे कई सारे लोगों को आपतियां भी हैं और उन आपतियों का मैं एक-एक करके आपके सामने अपने तरक रखने की कोशिश करूँग में और हम जब धोनियों की बात करते हैं तो सबसे पहला जो प्रसन है जो मैंने आपको वैख्यान के शुरू में बताया कि मैं अकसर किसी क्लास में जाता हूं तो यह पूछता हूं कि धोनी किसे कहते हैं तो अकसर जवाब आता है वर्न को धोनी कहते हैं जो कि एक गलत है फ ने आपको आरंब में बताया ध्वनी जो है वो प्राण वायू के भार निकलने से बनती है और जैसे रोटी बनाने के लिए बैसिक यूनिट आटा होता है वैसे ही ध्वनियों के उचारण के लिए बैसिक यूनिट होती है वो प्राण वायू होती है फिर हमने बात करते हैं अ अपने उचागल की प्रिक्रिया होती है जो मैंने पहले भी जिक्र किया और आगे भी इसको मैं जिक्र करो। फिर दुनियों का जो वरगी करन है वो कैसे किया जा सकता है तो मैंने आपको दो मोटे रूप में बताया, एक सबाद होता है, एक यह है जो है, अबाद का मलब बिना बादा के, को सबाद में सबादा सहीट, अवरोध सहीट. जो इन दोनों दुनियों में जो अलग-अलग होती है वो जो सबाद होती है जो बादा सहीद होती है उसमें वेंजन दुनियों के उचारण होता है जो अबाद होती है जिसमें वेंजनों में दुनियों के उचारण में प्राणवायू को कहीं पर कोई अवरोध का रुकावट का सामना नहीं करना पड़ता वो जो स्वर्ध धुनिया होती है फिर हम बात करते हैं कि धुनियों के उचारण में प्रियुक्त अव्यव कौन से हैं तो मैंने आपको सारी एक एक करके बताया कि यह सुर्यंत्र है दूजरा स्वर्यंत्र मुख तीस रा कोवा चोथा कंठवली जिव्या पाच्वा जिव्या दात बार्वा होस्ट और फिर यह तेरवा निचला जबडा और यह जिव्या मूल सबसे पहले मैंने आपको बताया कि स्वरियंत्र जो होता है स्वरियंत्र में जो है स्वर्तंत्रिया होती है इनको बोलते हैं स्वर्तंत्रिया स्वर्तंत्रिया जो होती है वेसे तो कई सारी इस्तिती मिलती है पर भासा के सेत्र में हिंदी के सेत्र में विशेज रूप से जो है वो पांच इस्तितिया मिलती है पहली में देखिए ये जो मेरा कहने का मरलब ये जो सफेज जो आला जो इसा है इससे है जो इसको पेक्षा करत नजदी की इस्तिती होती है ये इसमें थोड़ी जादा खुली होती है फिर ये इसमें जादा खुल जाती है और ये जो है ये इसमें पूरी खुल जाती है ये ज बात करते हैं, तो वो सारी की सारी जो प्रक्रिया होती है, वो यहीं से संदारित होती है, यहीं से निरदारित होती है, यहीं बनती भिगरती है, इसके तथे में एक और बात जो धान देने की है, अक्सर महिलाओं का जो स्वर्तंत्रियां है, फुर्सों की जो स्वर्तंत्रिया उसे अक्क्रत बहुत ज्यादा सोफ्ट होती है और जब चीज Lamby स्वण फॉती है तो आप होती है पर थोटी करकसो ठोड़ी कहठो इंदूतर है तो fresh यो तो उसके जो मार्ग होते हैं, एक मार्ग को जिसको हमने, मैंने बताया है, वो नासी का विवर के माद्यम से निकलता है, ये नासी का विवर है, ये इसको हम मोखिक दो, शोरी, ये वाला नासी का विवर है, ये मोखिक है, मोखिक में प्राणवायू सीधे मुझ से बाहर निकल जाती है, और इसमें ये वाला हिस्ता निकल करके कभी दोनों से निकलती है, कभी एक से निकलती है, इसे दोनों से निकलती है, तो उसकी जो इस्तिया दो तरे की होती है, एक मानुस्वार नो दुनिया निकलती है, एक मानुनासिक दुनिया निकलती है, वो आगे कि उसमें हम बताएंगे, तीसरा मैंने आपको बताया था जीब, जीब के जो होते हैं, पांच इससे होते हैं, जिव्या मूल होता है, जिव्या पस्च होता है, यह मैंने इसको आइडेंटिफाई किया हुआ है, कि यह कौन-कौन सी जग होता है, फिर यह जिव्या अगर होता है, यह जिव्या फलक होता है, जो जीब के बिलकुल उसका होता है, और यह टिपो धटंग होता है, जिसको हम ज जा रहा था जिसकी वज़े से ये लेक्चर के रूप में आपके सामने में आया हूँ मैंने आप से कहा कि देखिए वेंजन और स्वर धुनियों में उच्चारन की प्रकरिया से संबंदित अंतर होता है उच्चारन से संबंदित अंतर क्या होता है देखिए ये जो होता है ये यह हमारे जबडे में यह नीचे वाला जबड़ा है और यह उपर वाला जो है जबड़ा है इसके बीच में एक ऐसी इस्तिती होती है जिसको ऐसा तिर्कोन आत्मक एक आकरती बनती है जिसको सुर तिर्कोन बोलते हैं और इसकी यह जो डाइग्राम्स जो दिये हुए हैं इन के आदार पर दोनियों का सुर दोनियों का उचारन होता है और उसका निर्दारन भी होता है कैसे निर्दारन होता है जैसे यह इसकी तीन इस्तितियां होती है पहली होती है अग्र दूसरी होती है मद्य तीसरी होती है पस्च इसमें फिर नीचे की अगर बात करें तो इसमें पहली होती है संवरत, दूसरी होती है अर्द संवरत, तीसरी होती है अर्द विवरत और चोथी होती है विवरत, अर्द संवरत और विवरत और संवरत को समझने के लिए सिंपल सी बात है, संवरत का मतलब सक्रा होता है, कम उसमें जगे होती है, विवरत का मतलब चोड़ा होत जो बात करते हैं तो लगबग लगबग यह इस्तिया बनती है जिसको मैं आगे आपको बताऊंगा कि यह जो यहां से जो होती है यह मां उसका जो पात जो होता है वागा वो सकरा होता है सकरा करने की वाद यह जो है अर्ध सम्रत थोड़ा कम होता है सम्रत में यह जो यू बनत बरगिकर्ण दिया हुआ है अक्सर ये माना जाता है हिंदी में जो है वो ग्यारा स्वरी होते हैं पर यह अंग्रेजी का जो O है जिसको आगत O मान लिया है हमने इसके आधार पर एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ये ग्यारा दुनिया होती है ये हम जो बात कहना चाह रहे थे जो आपको आगे समझाने की कोशिस करेंगे वो बात ये है कि जब हम बात करते हैं सोरों के उच्चारन की तो ये अलग-अलग सोरों के उच्चारन की प्रक्रियाएं बनती है आप देखेंगे तो इसमें पाएंगे, जो मैं वो वीडिया व मैं आपको तकनी की रूप चे दिखानी पा रहा हूं, वह आपको अमीज के जो एडिते वर जने उसमें देंगे. Let's talk about each of these in turn. Height refers to how high or low the tongue is in the mouth when producing the vowel. For example, consider the vowel sounds ee and ah. If you say both of these vowels in succession, you should feel your tongue going up and down as you say ee, ah, ee, ah, ee, ah. In terms of height, vowels are either considered ईसे ही ओ, ओ, आ ओ, आ इनके चार जगाह की चारो कलास्म किया हुआ है फिर ये ये साइदी डाइग्राम डबल आ गया है इसमें ऐसे ही ईनकी इस्तिय है कहने का मतलब यह है सोरों का उच्चारन इस्थान नहीं होता है उच्चारण प्रक्रिया के माध्यम से सुरों का उच्चारण होता है। वहन और अगर हम इससे नीचे से चले इससे चले ओस से चले तो यह जो है यह दोनों और चूस बाद पेवार्य का उचार न होुथा है पिर यह यहां पर इसका है वह संखरा पनाता है तो यह अई इसे आप देखें गे तो यह वहां होता है compellingh जो धुँड़िया ल गुरम को उस winter यहां पें कुछ नियों को दो जो नहें जो दिनिया जोगम वोलाबर लगबर प्रेश होते हैं जैसे हम बह बोलते तो बह में पैगे अपिक्षा थोड़ा ज्यादा प्रेसर आता है ऐसे ही जो अंत्य जो धुनिया है या ताला हुए है और ये जो है ये सारे के सारे इसके place of articulation है इन इस्थानों से कोई भी स्वर उच्चरित नहीं होता है बलकि इन इस्थानों की साहता से स्वरों के उच्चारन के मार्ग को सकरा और चोड़ा कम या ज़्यादा किया जाता है पर टच नहीं होता है देखिए कोई भी place कब बनता है जैसे suppose माली जी आप दिल्ली से चले बंबई जाएंगे बीच में आपको कोटा आएगा अगर माली जी आप राजदानी एक्सप्रेस में बैठे है तो वो जो अगर माली राजदानी एक्सप्रेस में कोटा में अगर उसका इस्टोपेज नहीं है तो उसका जो है वो इस्थान नहीं बनेगा ये गोथ्रू हो जाएगा गोथ्रू की जो प्रक्रिया है उसमें इस्थान नहीं बनता है और यही सोरों के उचारण में होता है जब प्रानवायू निकलती है तो वो बाहर आजाती है और वो कहीं पे भी किसी तो छूती मैं मार को सक्रा चोरा जरूर करती है जब हम बात करते हैं तो हम विसर का उचार्ण यहां से होता है जिसको आप कंठे अलजिव्य बोलते है फिर यह है उससे थोड़ा सा उपर होता है फिर यह कैवर्ग जो आपको अर्वी फार्शी का का होता है उसमें होता है फिर इसको अगर हम बात करेंगे तो यह हिंदी का विशुद्ध कावर्ग है ये जो है चावर्ग है ये टावर्ग है ये तावर्ग है और ये पावर्ग है ये पाँच ओवर्गों के संकेतिक रूप से जो है वो जबडे में इस तरह की जो पोजिशनिंग होती है अब जब उचारन करते हैं तो हम क्या होता है उचारन जब वि place of articulation बनाता है manner of articulation अलग होता है अगर मूर्दन दुनिया है तो यह मूर्दा को जाकर करके यहाँ पर वो करती है तो यहाँ पर आपका सक्रा कर देगी ऐसे दंत दुनिया है तो दाँतों के पास आकर के आपका place उसको छुएगी उसको रोक देगी ऐसे ही अन्ट धुनिया हैं वो भी आप जब देखेंगे तो सारी की सारी जो धुनिया हैं इसमें इसी तरह की डायेग्रामस के माध्यम से आपको बताया गया है कि उस्त में जो है बिल्कुल देखि कि यह सक्रा हो गया मिल मपर छुगया और यहां से इनों ने यहां से जो वायू निकलने वाली है इसको यहां बिल्कुल ब्लोक कर दिया, ब्लोक करने के बाद छोड़ें फिर ऐसे ही यह तालव दुनिया है, यह तालव को यहां इनों ने कमजोर कर दिया ये नाशे के मैं आपको पहले बता चुका हूँ ये वर्थस है, वर्थस को अपने यहां पे वो कर दिया जो दो धुनिया है, ये जो डै के नीचे बिंदे वाला जो होता है उसकी इस्तिती के उच्चारण की ये होती है और ये जो लै है, लै में भी आप अगर इस तरहे राजस्तानी को आप जब जानते हैं लै लै बोलते हैं, तो लै दोनी का उच्चारण भी जो है वो यही से होता है, इसमें थोड़ा सा फर्क आ जाता है एक और बात जो माँ आप से विशेश दरूप से कहना चाहता हूँ वो इधर थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा देखिए राजस्तान के जो बच्चे हैं, मैं दिल्ली इंस्टी में था इसलिए उनकी उच्चारण हमेशा बादित होता है और उच्चारण में वो तालव और वर्थ का जो सेह उसको वो बोल नहीं पाते हैं बलकि वो यह संसार वाले सेह को ही बोल पाते हैं जो कि मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि आप जानते हैं के कंट पे बोगोलिक सेत्र का प्रभाव पड़ता है और बोगोलिक सेत्र का उसके भासा के उपर प्रभाव पड़ता है वहीं यह इसकी जो वज़े है यह मैं आपके सामने जो है वो स्वरों और वेंजनों का जो उच्चारण है उसको मैंने डायेग्राम्स के माद्यम से और जो उनकी वास्तवी किस्ति है उसके आदार पर मैंने आपके सामने विसलेशित किया इसके बारे में आप जरूर कमेंट्स लिखिएगा अगर कोई भी मैं पढ़ा रहा हूं तो मुझे गलत बताईएगा जो पढ़ा रहे हैं गलत तो उनको भी हो किईएगा बाकी कब मैं आपको अपने वीडियो के माद्यम से भी जो धोनियों के उचारन में बाकाइदा आपको उसका जो मुमेंट जो वागयंग में मिलेगा उसके आदार पर धोनियों का जो उचारन की जो प्रक्रिया है वो निर एक-एक करके एक-एक दोनी को एक-एक वर को सोरो को वेंजनों को सोरो की सारी ग्यारा दोनियों को वेंजनों की सारी दोनियों को एक-एक करके एक-एक करके उनका उचारन और उनकी प्रक्रिया के बारे में बताएंगे इसके बारे में अगर आप अभी में जल्दी में कु आप उसको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और बागी एक और ग्रामर की जो किताब आ रही है, उसमें भी इसका पूरा विश्तरत रूप से विवरल है, थेंक यू.